यूरोपीय देश स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री रॉबर्ट फिको पर बुधवार को एक इकहत्तर वर्षीय व्यक्ति ने जानलेवा हमला किया। हमलावर ने फिको को पांच गोलियां मारी, जिनमें से एक गोली उनके पेट में लगी। प्रधानमंत्री को तुरंत अस्पताल ले जाया गया, जहां साढ़े तीन घंटे तक उनकी सर्जरी चली। स्लोवाकिया के डिप्टी प्रधानमंत्री थॉमस तराबा ने बताया कि फिको की सर्जरी सफल रही, उम्मीद है कि वे इस हमले से उबर जाएंगे। उन्होंने कहा कि फिको की जिंदगी अब खतरे से बाहर है। इंटीरियर मिनिस्टर मातुस सुताज एस्टोक ने बताया कि हमलावर एक लेखक है। रॉबर्ट फिको हिंडलोवा में एक सरकारी मीटिंग में गए थे। जब वे मीटिंग से बाहर निकले तब उन पर हमला हुआ। पुलिस ने तुरंत ही हमलावर को मौके पर पकड़ लिया और हथकड़ी लगा दी। जानकारी के अनुसार हमलावर लेविस का रहने वाला है और वह दुहा लिटरेरी क्लब का फाउंडर मेंबर भी है। उसकी कविताओं के तीन कलेक्शन पब्लिश हो चुके हैं और वह स्लोवाक का लेखकों की एसोसिएशन का सदस्य भी है। वहीं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस हमले की कड़ी निंदा की है। उन्होंने कहा, इस मुश्किल घड़ी में भारत के लोग स्लोवाकिया के साथ खड़े हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन, विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने भी हमले की कड़ी निंदा की है और कहा कि वे इस मुश्किल वक्त में फिको के परिवार के साथ है। वहीं रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने भी इस हमले की कड़ी निंदा करते हुए इस भयान इसको भयानक अपराध बताया है। यह हमला पूरे विश्व में चर्चा का विषय बना हुआ है।